चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेले गए आईपीएल 2021 के चौवालीसवें मैच में सीएसके के कप्तान और दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि यूँ ही नहीं उनकी गिनती दुनिया के सबसे बेहतरीन फिनिशर बल्लेबाजों में होती है। आपको बता दें कि आखिरी ओवर तक चले इस रोमांचक मुकाबले में एक समय चेन्नई सुपर किंग्स के लिए जीत मुश्किल लग रही थी, जबकि मात्र 134 रन के छोटे लक्ष्य का पीछा करते हुए चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ़ से बतौर सलामी बल्लेबाज आए फाफ डुप्लेसिस और ऋतुराज गायकवाड़ ने शानदार बल्लेबाजी की। कुल 75 रन के स्कोर तक ऋतुराज 45 रन की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए। इसके बाद तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए मोइन अली स्पिन गेंदबाज राशिद खान की गेंद पर क्लीन बोल्ड हो गए। कुल 103 रन के स्कोर तक ऋतुराज और मोइन अली जैसे दो दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद मिस्टर आईपीएल यानी सुरेश रैना से चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को तेज तर्रार पारी की उम्मीद थी, लेकिन सुरेश रैना मात्र दो रन के निजी स्कोर पर आउट हो गए। रैना के आउट होने के बाद अभी कुल स्कोर में एक रन ही जुड़े थे कि सोलहवें ओवर में शानदार बल्लेबाजी कर रहे फाफ डुप्लेसिस भी इकतालीस रन के निजी स्कोर पर आउट हो गए। कुल 108 रन के स्कोर तक चार दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद चेन्नई सुपर किंग्स के लिए जीत लगभग नामुमकिन लग रही थी, लेकिन इसके बाद बल्लेबाजी करने आए महेंद्र सिंह धोनी ने बेखौफ अंदाज में न सिर्फ़ बल्लेबाजी की बल्कि अपनी टीम को जीत दिलाकर नाबाद लौटे। इस दौरान धोनी ने विजयी छक्का इतना लंबा जड़ा कि देखकर ऐसा लग रहा था मानो इस छक्के की दूरी लगभग 150 मीटर हो।